नमस्कार, आज हम पढ़ते हैं Francis Bacon का निबंध जिसका टाइटल है Of Adversity. Adversity आप जानते हैं बुरे दिन होते हैं, मुसीबत होती है, दुर्भाग्य होता है। उसका अपोजिट प्रॉस्पेरिटी है जिसको समृद्धि बोलते हैं हिंदी में, अच्छे दिन होते हैं, सौभाग्य होता है। तो बुरे दिन कोई नहीं चाहता अपनी ज़िंदगी में, सभी लोग प्रॉस्पेरिटी चाहते हैं, एडवर्सिटी कोई नहीं चाहता। लेकिन यहाँ बेकन आपको बताएगा कि जो एडवर्सिटी है वो हमारे अंदर छिपे हुए जो अच्छे गुण हैं, क्वालिटीज़ हैं, उनको बाहर लाती है। तो लाइफ में एडवर्सिटी का भी होना उतना ही ज़रूरी है जितना प्रॉस्पेरिटी का। तो चलिए देखते हैं। It was a high speech. It was ये थी, अ हाई मीन्स ऊंची क्वालिटी की, ऊंची स्पीच माने भाषण। ये एक ऊंचा भाषण था, अच्छा भाषण था ऑफ सेनेका। सेनेका का, सेनेका को आप जानते ही होंगे, अगर लिटरेचर पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि ये एक रोमन फिलोसोफर और ट्रेजेडियन है। <clears throat> तो आ, वो अपने ट्रेजिडीज़ के लिए काफ़ी जाना जाता है। उसने जो लिखी हैं ट्रेजिडीज़, उनमें रिवेंज की थीम जो है वो प्रोमिनेंट है। रिवेंज ट्रेजिडीज़ उसने लिखी हैं। तो उसका एक भाषण है जिसमें उसने कुछ कहा है और बेकन उसके बारे में कह रहा है कि ये बहुत ऊंचा भाषण था। After the manner of the Stoic. After the manner means तरीके के, तरीके से, उसी तरीके से उसने भाषण दिया जैसे कि स्टोइक देते हैं। स्टोइक यूनानी दार्शनिक थे, यूनानी लोग थे जो एक दर्शन को फॉलो करते थे, एक फिलॉसफी को फॉलो करते थे। और स्टोइक्स की फिलॉसफी ये थी कि लाइफ में पेन और प्लेजर ये दोनों आते रहते हैं, सुख और दुख, है ना, खुशी और गम ये आते रहते हैं। तो जब आपको खुशी मिले तो आपको बहुत खुश नहीं होना चाहिए, जब आपको गम मिले तो आपको दुखी नहीं होना चाहिए। दोनों ही परिस्थितियों में आपको एक जैसा रहना चाहिए, तटस्थ रहना चाहिए। तो ये स्टोइक फिलॉसफी थी। तो उसी फिलॉसफी के अकॉर्डिंग, है ना, after the manner of the Stoic, तो स्टोइक लोगों की मैनर यानी उनकी फिलॉसफी के अनुसार ही सेनेका ने भाषण दिया। दैट के the good things, अच्छी चीज़ें, which belong to prosperity, belong to माने संबंध रखना, प्रॉस्पेरिटी अच्छे दिन, समृद्धि। तो जो अच्छी चीज़ें जो कि समृद्धि से संबंध रखती हैं, are to be wished, wish माने इच्छा करना, are to be wished यानी उनकी इच्छा की जानी चाहिए, वो इच्छा किए जाने के लायक हैं, <clears throat> वो इस लायक हैं कि हम उनको पाने की इच्छा करें। बट लेकिन the good things, अच्छी चीज़ें, that belong to adversity, जो कि मुसीबत के दिनों से संबंधित हैं, बिलोंग टू माने संबंधित हैं, एडवर्सिटी मुसीबत के दिन या बुरे दिन, तो जो मुसीबत के दिनों से संबंधित अच्छी चीज़ें हैं are to be admired. Admire माने तारीफ़ करना, प्रशंसा करना, तो उनकी भी तारीफ़ की जानी चाहिए, यानी वो भी बहुत अच्छी चीज़ें हैं जो हमको एडवर्सिटी में यानी मुसीबत के वक्त देखने को मिलती हैं। ये यही जो बात है, देखिए बोना रेरम सेक्यू ये सेकेंडारम ऑप्टाबिलिया एडवर्सेरम मिराबिलिया, तो ये लैटिन भाषा में यही बात कही गई है। सर्टेनली निश्चय ही, इफ़ यदि, मिरेकल्स मीन्स चमत्कार, be the command over nature, तो मिरेकल्स मीन्स चमत्कार, बी माने होते हैं, the command means नियंत्रण, कंट्रोल, ओवर नेचर अपनी प्रकृति पर, अपने शरीर पर, अपने दिमाग पर, अपनी बॉडी पर कमांड रखना। वो नेचर में क्या है, हमारा तन मन ये शामिल होता है, हमारा शरीर हमारा दिमाग नेचर में शामिल होता है। तो अपने शरीर पर, अपने दिमाग पर कमांड रखना, कंट्रोल रखना अगर चमत्कार है तो मिरेकल है, तो दे अपियर, वो दिखाई देते हैं मोस्ट, सबसे ज़्यादा इन एडवर्सिटी, यानी जो हमारे बुरे दिन होते हैं उस वक्त, दुर्भाग्य के समय, बदनसीबी के समय हमें सबसे ज़्यादा चमत्कार दिखाई देते हैं, क्योंकि अपने ऊपर कंट्रोल रखना, अपने आप को संभालना, अपने ऊपर नियंत्रण रखना, ये चमत्कार हैं। और ये चमत्कार हमको सबसे ज़्यादा कब दिखाई देते हैं? इन एडवर्सिटी, बदनसीबी के समय। It is yet a higher speech, it is ये है, येट फिर भी, अ हायर स्पीच एक बहुत ऊंचा भाषण, ऑफ हिज उसका, देन द अदर बजाय दूसरे के, मच टू हाई यानी बहुत ज़्यादा ही ऊंचा है ये भाषण, फॉर अ हीथन एक काफिर के लिए। हीथन किसको कहा जाता है? जो लोग बहुत सारे देवी देवताओं को मानते हैं, जैसे हम हिंदू हैं तो हम बहुत सारे देवी देवताओं को मानते हैं, ऐसे ही जो रोमन के बहुत सारे देवी देवता होते थे, यूनानियों के, ग्रीक्स के बहुत सारे देवी देवता होते थे, लेकिन जो क्रिश्चियनिटी है उसमें एक ही ईश्वर को माना जाता है, इस्लाम है उसमें एक ही अल्लाह को माना जाता है। तो जो लोग एक ही ईश्वर को या एक ही अल्लाह को मानते हैं वो उन लोगों को काफिर कहते हैं जो बहुत ज़्यादा, बहुत सारे देवी देवताओं को मानते हैं। तो यहाँ पर बेकन क्योंकि खुद क्रिश्चियन हैं तो उसने सेनेका को कहा है हीथन, क्योंकि वो एक रोमन राइटर है और रोमन्स के बहुत सारे देवी देवता होते हैं। तो ये बात बहुत ऊंची है फॉर अ हीथन, एक काफिर के लिए। इट इज़ ट्रू ग्रेटनेस, ये एक सच्ची महानता है।
टू हैव रखना, इन वन एक व्यक्ति के अंदर, द फ्रेल्टी मीन्स वीकनेस कमज़ोरी, ऑफ अ मैन मनुष्य की, एंड और द सिक्योरिटी ताकत, ऑफ अ गॉड एक ईश्वर की। तो सिक्योरिटी सुरक्षा भी होती है, हिफाजत भी होती है और आप ताकत भी कह सकते हैं। तो जो हिफाजत होती है, सुरक्षा होती है, वो हमारी ताकत भी तो होती है। तो दोनों ही मीनिंग यहाँ पर लागू होते हैं। सिक्योरिटी को आप हिफाजत कह लीजिए, चाहे ताकत कह लीजिए, चाहे सुरक्षा कह लीजिए, ऑफ अ गॉड। तो ये एक बड़ी महानता है एक मनुष्य के अंदर, अगर एक मानवीय कमज़ोरियाँ भी हैं जो कि इंसान के अंदर होती हैं, वो कमज़ोरियाँ भी हैं, और जो ईश्वर के अंदर होती है, जो गॉड के अंदर होती है, वो ताकत भी है। अब यही बात यहाँ पर लैटिन भाषा में है, ये वेरे मैग्नम हेबेरे फ्रेजिलिटेटम होमिनिस सिक्योरिटेटम डेई। कुछ शब्द आपकी समझ में आ भी रहे होंगे, जैसे मैग्नम है तो ये महानता होती है, मैग्नीफाई इसी से बना है, मैग्नेनिमिटी इसी से बना है, मैग्नेनिमस वर्ड इसी से बना है, और ये है फ्रेजल, फ्रेजिलिटी आपको मालूम है, फ्रेजाइल कमज़ोर चीज़ें होती हैं, कमज़ोरी होती है। तो ये क्योंकि जो अंग्रेज़ी भाषा है वो उसने ग्रीक भाषा से, लैटिन भाषा से, जर्मन भाषा से, फ्रेंच भाषा से बहुत सारे शब्द लिए हुए हैं, तो रूट्स उसकी वहीं हैं। होमिनस मनुष्य के लिए आता है, डेई डेयटी, जैसे इंग्लिश में डेयटी शब्द है तो वो डेई इसी से आया है, सिक्योरिटी इसी से आया है, securitatum. This would have done better in poesy. This यानी ये जो बात है, ये जो बोली है सेनेका ने, ये बात वुड हैव डन बेटर मतलब कि बेहतर होती, अच्छा काम करती, इन पोइजी यानी कि पोइट्री में, कविता में। वेयर जहाँ पर, ट्रांसेंडेंसेस, ट्रांसेंडेंसेस क्या होता है, एग्जेजरेशंस, बढ़ा चढ़ाकर कोई बात कहना, आर मोर अलाउड, वो ज़्यादा अलाउड होते हैं, उनकी ज़्यादा अनुमति होती है, ज़्यादा इजाज़त होती है। तो बढ़ा चढ़ाकर बात कहने की इजाज़त शायरी में होती है, पोइट्री में होती है, कविता में होती है, तो वहाँ ऐसी बातें कहना ज़्यादा मुनासिब होगा। एंड द पोइट्स, और जो कवि लोग होते हैं, शायर होते हैं, इंडीड वास्तव में, हैव बीन बिजी यानी व्यस्त रहते हैं, मशगूल रहते हैं, विद it इसमें, यानी बढ़ा चढ़ाकर बात कहने में। For it is in effect the thing which is figured in that strange fiction. For, चलिए देख लेते हैं, क्योंकि काफ़ी बड़े सेंटेंस हैं, एक बार में पूरे सेंटेंस को पढ़ना और फिर उसको एक, एक साथ मीनिंग निकालना के लिए मुश्किल होता है ना, तो इसलिए मैं तोड़ तोड़ के मीनिंग निकालती हूँ। तो फिर से देखते हैं।
फॉर क्योंकि it is ये है इन इफ़ेक्ट इफ़ेक्ट होता है प्रभाव तो प्रभाव में the thing cheese which is figured जो कि दिखाई गई है। In that strange fiction strange होता है अजीब फिक्शन होती है कहानी। उस अजीब कहानी में of the ancient poets ancient होते हैं पुराने या फिर प्राचीन पोइट्स कवि। तो जो पुराने कवि हैं, प्राचीन कवि हैं, उनकी कहानी में दिखाया गया है विच सीमेथ जो कि सीम माने लगना विच सीमेथ जो कि लगता है not to be without miss यहाँ पे मिजरी या होना चाहिए या मिस्ट्री होना चाहिए मेरे हिसाब से। आ, तो मिस्ट्री रहस्य होता है। विच सीमित जो कि लगता है not to be without mystery बिना रहस्य का नहीं नॉट माने नहीं not to be होना विदाउट मिस्ट्री मिस्ट्री यहाँ पर ज़्यादा सुइटेबल है। मिजरी तो कष्ट होता है मुसीबत होती है तो आप वो मीनिंग लगाना चाहें लेकिन वो यहाँ पर लगेगा नहीं। तो बिना रहस्य का नहीं लगता है। ने नहीं and to have some approach to the state of a Christian to have some approach यानी उसकी पहुँच है to the state of a Christian एक ईसाई की एक जो ईसाई व्यक्ति है उसकी स्थिति के, यानी जो बाइबल में दिखाया गया है एक ईसाई के अंदर कितनी ताकत होती है वो यहाँ पर दिखाई देती है। क्योंकि अब देखिए बेकन क्रिश्चियन है तो वो क्रिश्चियनिटी को ही ग्लोरीफाई करेगा ना, तो वो यहाँ पर क्रिश्चियनिटी को ग्लोरीफाई कर रहा है कि एक जो क्रिश्चियन व्यक्ति है उसके अंदर जो ताकत होती है वो उस कहानी में दिखाई गई है। कहानी कौन सी है? हरकुलिस की कहानी है। एंड that और जो कहानी है वो क्या है? हरकुलिस when he went जब वो गया टू अनबाइंड खोलने के लिए प्रोमीथियस। प्रोमीथियस को आप जानते होंगे, ये एक ग्रीक गॉड है, यूनानी देवता है, जिसमें जिसने कि इंसानों की बहुत मदद की थी। उसने हेवन से फायर चुराई। फायर लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी है, फायर के बिना तो ह्यूमन लाइफ हो नहीं सकती। तो और फायर कहाँ थी? स्वर्ग में थी। तो स्वर्ग से उसने फायर चुराई और इंसान को दे दी, इंसान की उसने मदद की। जब जियस को यह पता चला कि प्रोमीथियस ने फायर हेवन से चुरा कर इंसान को दी है तो वो बहुत नाराज़ हुआ और उसने प्रोमीथियस को एक चट्टान से बाँध दिया और वहाँ से उसको आज़ाद किसने किया? हरकुलिस ने किया। तो Hercules when he went to unbind, Hercules जब वो गया अनबाइंड माने खोलने के लिए प्रोमीथियस को, By whom human nature is represented by whom जिसके द्वारा ह्यूमन नेचर इंसान की जो प्रकृति है is represented उसकी नुमाइंदगी की जाती है, यानी उसका रिप्रेजेंटेशन माने हिंदी में प्रतिनिधित्व बोलते हैं और उर्दू में नुमाइंदगी बोलते हैं। तो जिसके द्वारा मानव की, इंसान की नुमाइंदगी की जाती है या प्रतिनिधित्व किया जाता है सेल्ड यानी उसने यात्रा की the length of the great ocean महान महासागर में से होकर इन एन अर्थन पॉट एक मिट्टी के घड़े में और पिचर पिचर वो घड़ा होता है। लेकिन ये जो यहाँ पर बेकन ने कहा है, मिट्टी का घड़ा बोला है, वो एक्चुअली मिट्टी के घड़े में नहीं गया था, वो गोल्ड पॉट लेकर गया था। तो जो उसका पॉट था, वो गोल्ड का था, ना कि मिट्टी का। तो यहाँ पर थोड़ी सी डिस्क्रिपेंसी है जो कि बेकन ने क्रिएट कर दी है। लाइवली डिस्क्राइबिंग क्रिश्चियन रिजोल्यूशन तो लाइवली मीन्स बड़े सजीव तरीके से, बड़े अच्छे तरीके से डिस्क्राइबिंग वर्णन किया गया है। क्रिश्चियन यानी ईसाइयों के रिजोल्यूशन मीन्स ताकत का दृढ़ इच्छा शक्ति का विल पावर का। तो वहाँ जो हरकुलिस ने ताकत दिखाई, वो एक क्रिश्चियन की ताकत थी, वो एक ईसाई व्यक्ति की दृढ़ ताकत थी। दैट सेलेथ जो कि सेलेथ माने यात्रा करता है in the frail barque frail माने कमज़ोर बार्क होती है नाव, कमज़ोर नाव में ऑफ़ the flash जो फ्लैश यानी हमारे मांस की है और ना, मांस की नाव कौन सी है, फ्लैश की नाव कौन सी है, हमारी बॉडी। तो जो हमारा शरीर है वो एक फ्रेल बार्क है, यानी एक कमज़ोर नाव है। Of the flesh through the waves of the world तो एक ईसाई कहाँ यात्रा करता है? थ्रू the waves यानी लहरों में ऑफ़ the world इस दुनिया की, इस संसार की लहरों में होकर बड़े दृढ़ता के साथ, बड़ी ताकत के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ यात्रा करता है इस संसार से होकर कि, और यात्रा किसमें करता है वो? जो हम उसका शरीर है, वो एक फ्रेल बार्क है, वो एक कमज़ोर नाव है और उसी नाव में वो बड़ी ताकत के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ इस दुनिया की यात्रा करता है। तो वही हिम्मत, क्रिश्चियन वाली हिम्मत किसने दिखाई? हरकुलिस ने दिखाई। जबकि हरकुलिस को तो आप क्रिश्चियन नहीं कह सकते क्योंकि वो तो खुद यूनानी था और तो और यूनान में तो आपको मालूम है कितने सारे देवी देवता थे तो वो तो सब पेगन्स थे, वो तो सब हीथन्स थे, पेगन भी कहा जाता है उनको क्योंकि उनके बहुत सारे देवी देवता होते हैं। बट लेकिन टू स्पीक बोला जाए तो in a mean mean means plainly लेकिन अगर सामान्य शब्दों में बोला जाए to speak in the mean का मतलब होता है टू स्पीक प्लेनली अगर सामान्य भाषा में कहा जाए तो। अब ये जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने भी अंडरलाइन कर रखी है और आप भी अंडरलाइन कर लीजिए। एक्सप्लेनेशन के पॉइंट ऑफ़ व्यू से वैसे तो पूरा ही ऐसे अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, कहीं से कोई भी लाइन एक्सप्लेनेशन के लिए आ सकती है। एक एक शब्द जो बेकन का होता है वो अपने आप में बहुत मीनिंगफुल होता है, हर सेंटेंस मीनिंगफुल होता है, हर सेंटेंस उसका इंपॉर्टेंट होता है, तभी तो उसकी जो स्टाइल है एफोरिस्टिक स्टाइल कही जाती है, यानी हर सेंटेंस उसका एक प्रोवर्ब की तरह होता है। तो ये देखिए ये बिल्कुल एक प्रोवर्ब की तरह है। The virtue means गुण, क्वालिटी ऑफ़ प्रॉस्पेरिटी यानी अच्छे दिनों की, सौभाग्य की, समृद्धि की इज़ है टेम्परेंस। टेम्परेंस मीन्स मॉडरेशन आप इंग्लिश में कह सकते हैं। और हिंदी में क्या आप कह सकते हैं सामान्य रहना, मतलब कि विनम्र रहना, पोलाइट रहना। जब प्रॉस्पेरिटी आती है ना, अच्छे दिन आते हैं, पैसा आता है, समृद्धि आती है, तो लोग क्या होते हैं, घमंडी हो जाते हैं, दूसरों के प्रति उनकी सोच बड़ी गंदी हो जाती है। तो अगर आपके पास प्रॉस्पेरिटी है, पैसा है, तो उस वक्त आपकी वर्च्यू क्या है, आपकी क्वालिटी क्या है, मॉडरेशन है, टेम्परेंस है, दूसरों के प्रति अच्छा व्यवहार रखना, वो आपकी क्वालिटी है। और दूसरी ओर the virtue of adversity, जो आपका दुर्भाग्य है, बदनसीबी है, उसमें आपकी अच्छी क्वालिटी क्या है, फोर्टिट्यूड है। फोर्टिट्यूड माने हिम्मत, आपकी ताकत, आपकी जो विल है, will power है, वो आपकी आपकी क्वालिटी है, वर्च्यू है। तो खुशनसीबी में टेम्परेंस और बदनसीबी में फोर्टिट्यूड, यानी जब आप खुशनसीब हैं तो आप दूसरों के प्रति पोलाइट रहें, जब आप बदनसीब हैं तो आप हिम्मत रखें। Which in morals is the more heroical virtue. Which जो कि इन मॉरल्स, जो हमें नैतिक शिक्षा दी जाती है ना, मॉरल्स सिखाए जाते हैं, गुड क्वालिटीज़ सिखाई जाती हैं, तो जो कि मॉरल्स में, अच्छी क्वालिटीज़ में, नैतिक शिक्षा में is the more heroical virtue. More ज़्यादा हीरोइकल मीन्स हीरो वाला, नायक वाला वर्च्यू माने क्वालिटी है, गुण है। तो अगर आप मुसीबत के वक्त हिम्मत रखते हैं तो वो आपकी हीरोइकल वर्च्यू है, हीरोइक क्वालिटी है। अगर आप प्रॉस्पेरिटी के वक्त, खुशनसीबी के वक्त मॉडरेट रहते हैं, दूसरों के प्रति अच्छा व्यवहार रखते हैं, तो वो आपकी हीरोइकल वर्च्यू है। Prosperity is the blessing of the Old Testament.
प्रॉस्पेरिटी यानी खुशनसीबी, अच्छे दिन, is the blessing, वो आशीर्वाद है, दुआ है ऑफ the old testament. तो आपने अगर बाइबल के बारे में थोड़ा सा जानते हैं तो आपको मालूम होगा बाइबल दो भागों में है, ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट। तो जो ओल्ड टेस्टामेंट है उसमें आशीर्वाद के रूप में प्रॉस्पेरिटी की तारीफ़ की गई है, उसको सराहा गया है। ये कहा गया है कि अगर आप क्रिश्चियनिटी को फॉलो करें, आप ईश्वर के प्रति ईमानदार रहें, आप पूजा करें, अर्चना करें, ईश्वर की प्रार्थना करें तो आपको समृद्धि मिलेगी, प्रॉस्पेरिटी मिलेगी। तो ये ब्लेसिंग है ओल्ड टेस्टामेंट का, वरदान है ओल्ड टेस्टामेंट का। दूसरी ओर adversity is the blessing of the New Testament, new मतलब न्यू टेस्टामेंट ही है। तो जो न्यू टेस्टामेंट है उसका ब्लेसिंग, उसकी आशीर्वाद क्या है? एडवर्सिटी, दुर्भाग्य। अब दुर्भाग्य क्या है कि जो आपके ऊपर मुसीबत आती है उसमें आप कैसे अपने आप को पहचानते हैं, कैसे अपने आप को संभालते हैं, वो आपके एडवर्सिटी में ही पता चलता है। तो इसलिए जो एडवर्सिटी है वो अपने आप में एक ब्लेसिंग है, ये न्यू टेस्टामेंट में बताया गया है। आपने शेक्सपियर की एक बहुत फेमस लाइन सुनी होगी, sweet are the uses of adversity. यानी अगर हम एडवर्सिटी को, बदनसीबी को यूज़ करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो उसके जो कंसिक्वेंसेस होते हैं, उसके जो रिजल्ट्स होते हैं वो बड़े स्वीट होते हैं, मतलब कि बड़े मीठे होते हैं। वही बात यहाँ न्यू टेस्टामेंट में भी बताई गई है। Which carrieth the greater benediction and the clearer revelation of God's favour. Which carrieth जो कि लाता है, जो एडवर्सिटी है वो लाता है the greater benediction. Greater means ज़्यादा बड़ा, ज़्यादा महान, बेनेडिक्शन यानी आशीर्वाद, ब्लेसिंग, एंड और द क्लियरर ज़्यादा स्पष्ट, रिविलेशन मीन्स रहस्योद्घाटन, ऑफ गॉड्स फेवर ईश्वर की कृपा का, ईश्वर की फेवर का। तो अगर आपके ऊपर मुसीबतें दर मुसीबतें आ रही हैं तो जानिए कि आपके ऊपर ईश्वर की ज़्यादा कृपा है, ईश्वर गॉड की ज़्यादा फेवर है, गॉड की ज़्यादा ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं। वो कैसे? क्योंकि अगर ईश्वर आपको कष्ट दे रहा है तो एक तरीके से वो आपकी परीक्षा ले रहा है, वो आपका टेस्ट ले रहा है, आपका इम्तिहान ले रहा है कि आप कितना बर्दाश्त कर सकते हैं। तो आप अपनी उन मुसीबतों को, अपनी उस बदनसीबी को बर्दाश्त कीजिए, क्योंकि वो आपका इम्तिहान है। और जब आप उस इम्तिहान में पास होंगे तो ईश्वर आपको अपना आशीर्वाद देगा और आपको आपके अच्छे दिन आएँगे। तो ये जो होप है, ये जो उम्मीद है, ये जो आशा की किरण है, ये बाइबल में दी गई है। ये मुझे लगता है कि शायद दुनिया के हर आ, स्क्रिप्चर में दी गई है। जितने भी धार्मिक ग्रंथ हैं, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, हमारे यहाँ रामचरितमानस में, हमारी श्रीमद् भागवत गीता में ये ही बताया गया है कि जो भी आपके ऊपर मुसीबत आती है, जो भी बुरे दिन आते हैं, आप उनको ईश्वर का, ईश्वर की दी हुई परीक्षा समझकर बर्दाश्त कीजिए और यकीन मानिए कि वो बुरे दिन एक दिन चले जाएँगे और आपके अच्छे दिन आएँगे। ईश्वर का आशीर्वाद आपको ज़रूर मिलेगा। तो ये यहाँ पर बेकन के अकॉर्डिंग ये क्रिश्चियनिटी में बताया गया है, न्यू टेस्टामेंट में बताया गया है। Yet even in the Old Testament, yet फिर भी even in the Old Testament यानी ओल्ड टेस्टामेंट में भी, जैसा मैंने आपको बताया कि बाइबल दो पार्ट में है, तो जो ओल्ड टेस्टामेंट है उसमें भी if you listen, अगर आप सुनते हैं टू डेविड्स हार्प, डेविड के हार्प यानी उसके गीतों को, हार्प वैसे एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, एक वाद्य यंत्र होता है जिसमें से संगीत निकलता है, धुन निकलती है। तो ये जो डेविड था ये एक पैगंबर भी था और इजराइलिटीज जो थे, इजराइल के लोग, उनका राजा भी था, इजराइलियों का राजा भी था। उसने बहुत सारे गीत लिखे हैं, धार्मिक गीत जिनको कहते हैं, उर्दू में शायद नात कहते हैं और हमारे यहाँ हिंदी में भजन कहते हैं और उनके यहाँ P S A L M साम कहते हैं। तो वो बहुत सारे गीत इसने रिलीजियस सॉन्ग्स डेविड ने लिखे हैं और वो ओल्ड टेस्टामेंट में कलेक्टेड हैं। तो ये क्या है कि David's harp, if you listen, अगर आप लिख, सुनते हैं टू डेविड्स हार्प यानी डेविड के गीतों को, you shall hear, तो आप सुनेंगे एज मैनी, उतने ही हर्स लाइक, हर्स लाइक का मतलब है डेथ लाइक, हर्स वो गाड़ी होती है जिस पर कि डेड बॉडी जाती है, तो डेथ लाइक का मतलब हुआ सीरियस, मोर्नफुल, दुख से भरे हुए, पेनफुल। एयर्स का मतलब है यहाँ पर धुने, गीत, तो उसमें बहुत सारे जो गीत हैं वो दुख से भरे हुए भी हैं, एज जितना कि कैरोल्स। कैरोल्स क्या होते हैं? खुशी से भरे हुए गीत होते हैं, मैरी सॉन्ग्स होते हैं। तो जितनी उसमें खुशी से भरे हुए गीत हैं उतने ही उसमें दुख से भरे हुए गीत भी हैं। एंड और the pencil of the Holy Ghost, जो होली गोस्ट है यानी जो पवित्र आत्मा है उसकी कलम, hath laboured more in, hath laboured उसने मेहनत की है, उसने परिश्रम किया है, मोर ज़्यादा, इन डिस्क्राइबिंग वर्णन करने में, द एफ्लिक्शंस मीन्स कष्ट, परेशानियाँ, ऑफ जॉब। वहाँ पर बाइबल में एक मतलब कई सारी बुक्स हैं तो उसमें से एक बुक ऑफ जॉब है, तो जॉब की परेशानियाँ उसमें वर्णन किया है, यानी कि होली गोस्ट ने, मतलब कि ईश्वर ने, जो जितनी भी धार्मिक किताबें हैं उनके बारे में यही कहा जाता है कि उनको ईश्वर ने लिखा है या फिर ईश्वर ने अपने आशीर्वाद से किसी से लिखवाया है। जिन लोगों ने लिखा है उनको ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त था।
तो afflictions of Job than the felicities of Solomon. तो सोलोमन राजा था जो कि बहुत बुद्धिमान था, बहुत प्रॉस्परस था, जिसका बाइबल में वर्णन है। दूसरी ओर जॉब का वर्णन है जिसने कि बहुत सारे कष्ट उठाए। तो जो कलम है, जो कि ईश्वर की कलम है, उसने जितनी मेहनत से एफ्लिक्शंस माने परेशानियाँ, जॉब की परेशानियाँ लिखी हैं, उतनी ही मेहनत से उसने फेलिसिटीज़ ऑफ सोलोमन, तो सोलोमन के जो आनंद हैं, जो खुशियाँ हैं, वो भी लिखी हैं। यानी दोनों में बराबर मेहनत की है ईश्वर की कलम ने। जो भगवान है, गॉड है, उसकी कलम ने बराबर मेहनत की है दुखों को लिखने में और खुशियों को लिखने में, गम को लिखने में, खुशी को लिखने में। फिर से देखिए, अच्छी सी कुछ लाइंस हैं जो कि आप मार्क कर सकते हैं। प्रॉस्पेरिटी is not, prosperity नहीं है, विदाउट मैनी फियर्स, विदाउट बिना, मैनी बहुत सारे, फियर्स माने डर, एंड डिस्टेस्ट माने बुरी चीज़ें। तो जो प्रॉस्पेरिटी होती है, जब आपके पास बहुत सारा पैसा होता है तो आपके पास बहुत सारे फियर्स भी होते हैं। कहीं कोई चोर, चोर डकैत, आप गरीबों की झुग्गी झोंपड़ी में तो जाते नहीं हैं, उन्हें पता है यहाँ से तो कुछ मिलेगा नहीं, तो चोर और डाकू कहाँ जाते हैं? अमीरों की जो बंगले होते हैं, हवेलियाँ होती हैं, उनमें जाते हैं। तो अमीर हमेशा डरे हुए रहते हैं कि कहीं उनका, उनसे उनकी दौलत छिन ना जाए। जितने आपने देखा होगा कि जो किडनैपिंग वगैरह होती हैं, जो बच्चे उठाए जाते हैं वो अमीरों के उठाए जाते हैं, फिर करोड़ों की फिरौती मांगी जाती है। तो बहुत सारे डर होते हैं जो आपके पास आते हैं प्रॉस्पेरिटी के साथ साथ। तो prosperity is not without many fears and distaste. तो डिस्टेस्ट बुरे टेस्ट यानी ख़राब जायका, और ख़राब जायका मतलब वही बुरी चीज़ें, ख़राब चीज़ें। तो समृद्धि या खुशनसीबी बिना डर और ख़राब जायके के, ख़राब चीज़ों के नहीं होती है। एंड और एडवर्सिटी जो बदनसीबी है, is not वो नहीं होती है, विदाउट कंफर्ट्स एंड होप्स, बिना आराम के और उम्मीद के। क्योंकि जब एडवर्सिटी होती है तभी तो आप उम्मीद करते हैं अच्छे दिनों की कि भाई कभी ना कभी तो हमारे अच्छे दिन आएँगे, कभी ना कभी तो ये बुरे दिन समाप्त होंगे। तो एडवर्सिटी के अपनी उम्मीदें होती हैं, प्रॉस्पेरिटी की अपनी खराबियाँ होती हैं। वी सी, हम देखते हैं इन नीडल वर्क्स, नीडल वर्क जो कढ़ाई का काम होता है, सुई का काम होता है, सुई धागे का काम, एंड एम्ब्रॉयडरीज, एम्ब्रॉयडरी वही कढ़ाई होती है, सुई धागे से होती है। उसमें क्या होता है, इट इज़ मोर प्लीजिंग, ये ज़्यादा अच्छी होती है। प्लीजिंग माने देखने में खुशी देने वाली, अच्छी लगती है, आँखों को अच्छी लगती है। To have a lively work, एक लाइवली माने अच्छा खूबसूरत वर्क काम, upon a sad solemn ground. Sad means जो डल है, सोलम सीरियस, ग्राउंड मीन्स जो नीचे का जो कपड़ा है, यानी एक कपड़ा डल कलर का कपड़ा है और उस पर ब्राइट कलर के धागे से जब कढ़ाई होती है तो वो बहुत खूबसूरत लगती है। यानी बहुत खूबसूरत अगर कपड़ा है और उस पर डल कलर की कढ़ाई आपने कर दी तो वो अच्छी नहीं लगती। तो जो सोलम ग्राउंड है वो किसके लिए आया है? वो एडवर्सिटी के लिए आया है, बदनसीबी के लिए आया है। तो जैसे कि जब आप नीडल वर्क में देखते हैं कि डल कपड़े पर सैड सोलम ग्राउंड यानी डल कलर के कपड़े पर जो ब्राइट कलर की कढ़ाई है, चमकीले रंग की धागे की कढ़ाई है, वो बहुत खूबसूरत लगती है। Then बजाय to have a dark and melancholy work, to have यानी कि करना, अ डार्क एक गहरा, एंड मेलनकली और उदासी से भरा हुआ सीरियस किस्म का वर्क काम, अपॉन अ लाइटसम ग्राउंड एक चमकीली बैकग्राउंड पर, पृष्ठभूमि पर। तो अगर कपड़ा बहुत चमकीला है और आपने वो उस पर कढ़ाई की डार्क एंड मेलनकली यानी जो डल कलर के धागों से, तो वो उतनी खूबसूरत नहीं लगेगी। जज देयरफॉर, जज मन मूल्यांकन करना, इवेल्युएट करना, तो इसलिए आप इवेल्युएट करिए, आप मूल्यांकन करिए, देयरफॉर माने इसलिए। ऑफ the pleasure means खुशी, खुशी का, ऑफ the heart दिल की, by the pleasure of the eye यानी जो आँखों की खुशी है उससे, तो आँखों की खुशी से के माध्यम से, है ना, through the medium of the pleasure of the eye, तो जो आँखों की खुशी है उसके द्वारा, उसके माध्यम से आप दिल की खुशी को आंकिए, उसका मूल्यांकन कीजिए। सर्टेनली निश्चय ही, वर्च्यू जो गुण है, अच्छी क्वालिटी, वर्च्यू माने अच्छी क्वालिटी, सद्गुण, is like वो कैसा है, प्रेशस माने कीमती, और रूट्स होती हैं खुशबूदार चीज़ें, बहुत कीमती खुशबूदार चीज़ें, मोस्ट फ्रेगरेंट, मोस्ट माने सबसे ज़्यादा, फ्रेगरेंट माने खुशबूदार होती हैं, वो सबसे ज़्यादा खुशबू तब देती हैं व्हेन जब they are incensed, उनको जलाया जाता है और क्रश्ड या फिर कुचला जाता है। आपने देखा होगा अगरबत्ती वैसे इतनी खुशबू नहीं देती, जब आप उसको जलाते हैं तब वो ज़्यादा खुशबू देती है। तो जो वर्च्यूज़ हैं, हमारे अंदर के जो गुण हैं, जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं हमारी, वो तभी बाहर आती हैं जब हमारे ऊपर मुसीबतें आती हैं।
फॉर क्योंकि प्रॉस्पेरिटी जो खुशनसीबी है, अच्छे दिन हैं, डथ बेस्ट डिस्कवर, बेस्ट माने सबसे अच्छे तरीके से, डिस्कवर माने खोजते हैं, वाइस बुराइयों को, दुर्गुणों को, बैड क्वालिटीज़ को। तो प्रॉस्पेरिटी में हमारी बुराइयाँ बाहर आती हैं, हमारे अंदर की बैड क्वालिटीज़ बाहर आती हैं। क्वालिटी तो उसे बोलिए ही मत, वाइसेस हैं यानी जो हमारी बुराइयाँ हैं वो बाहर आती हैं। और एडवर्सिटी में क्या होता है, बट एडवर्सिटी लेकिन जो दुर्दिन है, जो बदनसीबी है, डथ बेस्ट डिस्कवर, वो सबसे अच्छे तरीके से बाहर लाती है वर्च्यू, हमारे अंदर की जो अच्छी क्वालिटीज़ हैं, जो गुण हैं, सद्गुण हैं, उनको बाहर लाती है। तो प्रॉस्पेरिटी में हमारी बुराइयाँ बाहर आती हैं और एडवर्सिटी में हमारी अच्छाइयाँ बाहर आती हैं। इसको भी मार्क कर लीजिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सप्लेनेशन के लिए। इसमें जैसे कई बार आप पूछते हैं कि एक्सप्लेन कैसे करें, तो इसमें आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे सकते हैं। जब आप एक्सप्लेन करें कि किस तरीके से प्रॉस्पेरिटी में हमारी बुराइयाँ बाहर आती हैं, एडवर्सिटी में हमारी अच्छाइयाँ बाहर आती हैं। जैसे कि हम जब एक्सप्लेन करते हैं तो हम श्री रामचंद्र जी का एग्जाम्पल देते हैं कि अगर उनका राज तिलक हो जाता, क्योंकि जब उनको वनवास हुआ उससे जस्ट पहले उनका राज तिलक होने वाला था, वो राजकुमार थे अयोध्या के और उनका राज तिलक होने वाला था। अगर वो राजा बन जाते और राज तिलक उनका हो जाता तो वो भी जैसे और दूसरे सामान्य राजा हुए थे, हिस्ट्री में हुए हैं या माइथोलॉजी में हुए हैं, तो वैसे ही वो भी एक राजा होते। हम उनके बारे में कुछ भी नहीं जानते, बहुत सारे राजा हुए हैं उनके बारे में हम कुछ नहीं जानते, लेकिन जब उनको वनवास हुआ, उनके ऊपर मुसीबतें आईं, वो उन्होंने झेली और इतना कुछ सब कुछ बर्दाश्त हुआ, उसके बर्दाश्त करने के बाद भी वो विक्टोरियस होकर वापस आए, तो तब हमने, हम जानते हैं कि वो कितने महान थे, इसलिए उनको हम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम कहते हैं। तो ये हमको तभी पता चलता है। वैसे ही हर माइथोलॉजी में, हर धर्म की माइथोलॉजी में आपके पास होंगे ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स जहाँ के मुसीबतों से लड़कर लोग जब विक्टोरियस हुए तब उनकी अच्छाइयाँ सामने आईं, तब उनको लोगों ने पहचाना, इसीलिए वो फेमस भी हुए। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आप अपने एक्सप्लेनेशन में और अपने आंसर में दीजिएगा। तो ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। शुक्रिया, धन्यवाद।